हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूं Arpit from favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो आज हम कुछ डिस्कस करने वाले हैं, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं हमारे इक्विलिब्रियम चैप्टर के, जो कि हमारा नया चैप्टर है। ठीक है, उम्मीद है आप मेरे साथ करोगे और पहले के जो कॉन्सेप्ट है वो एकदम क्लियर करके आए होगे। और अगर तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है इस चैप्टर के लिए तो तुम वन शॉट वीडियो जाके देख सकते हो, वहां पे तुम्हें काफी ज्यादा मजा आने वाला है। ठीक है, तो बस इसी के साथ अगर तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर है तो हम चालू करेंगे हमारा ये वाला चैप्टर। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं इसके साथ हम। तो स्टार्ट करते हैं हमारा कौन सा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जिसमें वो बोल रहा है कि a liquid is in equilibrium, ठीक है, with its vapour in a sealed container at a fixed temperature, ठीक है, the volume of containers is suddenly increase. ठीक है, तो ये बोल क्या रहा है पहले हम देखते हैं, सुनो, पहले बना लिया करो डायग्राम अगर डायग्राम तुम्हें लग रहा है तो। ठीक है, अब इसमें क्या बोल रहा है कि एक वाटर मतलब तुम्हारा लिक्विड है, ये तुम्हारा लिक्विड है इधर, ठीक है, अब नहीं अभी नहीं बताया, अभी मैंने नहीं पढ़ा कि किसके अंदर वो प्रेजेंट है। ठीक है, a liquid is in equilibrium condition, equilibrium condition में मतलब वो चेंज अपनी स्टेट को चेंज नहीं कर रहा है। ठीक है, अब विथ इट्स वेपर स्टेट मतलब वेपर स्टेट के साथ वो अपने किस में है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है। ठीक है, अब इन अ सील्ड कंटेनर बोल दिया उसने, तो ठीक है हमने कंटेनर को भी सील कर दिया, यहाँ पे हमने सील कर दिया। ठीक है, एट अ फिक्स टेम्परेचर, तो हम मान लेते हैं कि इसका टेम्परेचर मान लो 373 केल्विन है। ठीक है, 373 केल्विन है, एक फिक्स टेम्परेचर है। ठीक, the volume of the container is suddenly increase. अब क्या कह रहा है कि जो तुम्हारा ये जो कंटेनर है इसकी वॉल्यूम एकदम से इंक्रीज हो गई, एकदम से इंक्रीज हो गई तो क्या होगा, अब लिक्विड है वो तो तुम्हें पता है ना इंडिपेंडेंट होता है, उसका शेप थोड़ी होता है कोई, तो वो क्या हो जाएगा, वो भी फैल जाएगा। ठीक है ना, अब फैल जाएगा वो। और अभी कंडीशन क्या बताई थी, वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में था एट कितने पे, 373 केल्विन पे। अब देखो उसने पूछा क्या, ये तो हमने ऐसे लिख लिया। उसके बाद ये बोल रहा है सबसे पहले A, what is the initial effect of the change on vapour pressure. Vapour pressure में क्या चेंज आने वाला है, तो जरा दिमाग लगाओ, हमने क्या पढ़ा हुआ है, वेपर प्रेशर मतलब वो प्रेशर जो वेपर लगा रही है, यही होता है ना वेपर प्रेशर का मतलब, जो प्रेशर जो वेपर लगा रही है। अब अगर ये कंटेनर जो था, ठीक है, इसने क्या बोला है, साइज जो है इंक्रीज हो गई, मतलब जब इनिशियली कंडीशन में कंटेनर होगा साइज उसकी छोटी होगी, साइज छोटी होगी तो वेपर प्रेशर वहां पर बहुत ज्यादा होगा। ठीक है, वो कंटेनर को हिट करेंगे वो वेपर। ठीक है, तो यहां पर वेपर प्रेशर क्या होगा, अच्छा खासा होगा।
लेकिन जैसे ही तुम साइज बढ़ा देते हो, तुम वॉल्यूम बढ़ा देते हो, तो गैस को डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है गैस, और उसको क्या मिल जाती है, बहुत जगह मिल जाती है। जगह ज्यादा मिल जाएगी तो प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा प्रेशर, ठीक है। तो जैसे कि तुम एक एग्जांपल से समझ सकते हो कि तुम देखा होगा पाइप, वाटर पाइप, अगर तुम उसको प्रेशराइज करते हो, मतलब उसको तुम दबाते हो, ठीक है, तो ज्यादा तेजी से पानी निकलता है। लेकिन अगर तुमने क्या किया, इसका एरिया कम कर दिया, वॉल्यूम कम कर दिया, समझ रहे हो, अब उसको छोड़ दोगे तो क्या होगा, प्रेशर कम हो जाएगा। वैसे ही इसका वॉल्यूम बढ़ गया तो प्रेशर में क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि pressure, vapour pressure decreases with change in, with suddenly change in volume of the container. इतना समझ में आ गया? क्यों? क्योंकि डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी तुम्हारी गैस। इतना समझ गया हो? ठीक है, चलो ये ए था हमारा। अब बी क्या है तुम्हारा, how do rate of evaporation and condensation change initially. अब इसकी बात सुनो, रेट ऑफ एवापोरेशन तो हमें पता है कि भाई जब लिक्विड से गैस में जाएगा तो उसकी बात चल रही है, ठीक है। तो अब ये बताओ, अगर, अब ध्यान से सुनना, ठीक है, अगर तुम्हारा सरफेस एरिया बढ़ जाता है, अगर तुम्हारा सरफेस एरिया बढ़ जाता है तो एवापोरेशन का रेट क्या होता है, एवापोरेशन का रेट भी बढ़ता है। तो इसको लिखो कि देखो, अगर सरफेस एरिया, सरफेस एरिया तुम्हारा बढ़ता है तो वैसे ही क्या बढ़ जाएगा तुम्हारा, रेट ऑफ एवापोरेशन। यही होता है एवापोरेशन, सरफेस फेनोमेना होता है, ठीक है ना। सरफेस फेनोमेना, ये सरफेस से उठ के जाती है ना, जो मॉलिक्यूल्स हैं वो उठ के जाते हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे तुम्हारा सरफेस एरिया बढ़ जाएगा और लंबा हो जाएगा तो हर जगह से मॉलिक्यूल निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। इतना समझ में आ गया? ठीक है, चलो अब दूसरा क्या बोल रहा है, कंडेंसेशन पे क्या फर्क पड़ेगा। अगर तुमने वॉल्यूम बढ़ा दिया, जगह ज्यादा हो गई, तो आपस में टकराने की कैपेसिटी क्या हो गई, कम हो गई, ठीक है ना। अगर एक स्मॉल रूम था उसमें सौ लोग थे तो वो आपस में क्या थे, एकदम प्रेशराइज थे, ठीक है। अब तुमने क्या किया, स्मॉल रूम नहीं, अब तुमने एक हॉल लगा दिया, तो क्या हो जाएगा, दूर हो जाएंगे लोग, दूर हो जाएंगे तो क्या होगा, कंडेंसेशन, मतलब जो कंडेंस हो, कंडेंस थे वो अब क्या होगा, वो नहीं हुए ना कंडेंस, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, जैसे ही सरफेस एरिया बढ़ता है तो rate of, rate of condensation क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसको ऐसे समझो कि जो वेपर के जो मॉलिक्यूल हैं, वेपर के जो एटम वगैरह प्रेजेंट हैं उसमें क्या हो जाएगा, वो कोलाइड नहीं होंगे, कोलाइड नहीं होंगे तो अपनी एनर्जी को ट्रांसफर कैसे करेंगे, और ट्रांसफर अगर वो किसी चीज से टकराएंगे नहीं तो वो ठंडे कैसे होंगे, समझ रहे हो ना। तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन का जो रेट है वो भी कम हो जाएगा। इतना समझ में आ गया? चलो अब ये भी देख लिया हमने। अब ये क्या कह रहा है, what happens when equilibrium is restored. अब मतलब इक्विलिब्रियम तुम्हारा वापस आ गया, मतलब समझो इक्विलिब्रियम दो चीज के बीच की बात चल रही है ना, किस किस के बीच में, एवापोरेशन और कंडेंसेशन। मतलब कि जब रेट ऑफ एवापोरेशन क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, किसके, rate of, rate of condensation के, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इक्विलिब्रियम, तब हम बोलेंगे कि भाई इक्विलिब्रियम जनरेट हो गया, समझ गए, ठीक है। तो and what will be the final vapour pressure, तो भाई जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा तो वेपर प्रेशर पे क्या फर्क पड़ने वाला है, ठीक है। तो अगर इक्विलिब्रियम आ गया तो जो तुम्हारा फाइनल वेपर प्रेशर है, क्या है तुम्हारा फाइनल वेपर प्रेशर है, ये तुम्हारा इक्वल हो जाएगा इक्विलिब्रियम, उसी को तुम बोलने लगोगे कि इक्विलिब्रियम वेपर प्रेशर हो गया, ठीक है, तो वो इक्वल हो जाएगा उसके। इतना समझ में आ गया। तो ये वाला क्वेश्चन ये वहां आपके साथ फिनिश होता है। हमने बहुत सारी टर्म देखी है, इसको एक ही बार में देख लो एक बार अच्छे से कि सबसे पहले हमने क्या देखा कि अगर तुम्हारा वॉल्यूम बढ़ता है तो प्रेशर कम होते जाता है, पहली चीज ये देखी। दूसरी चीज क्या देखी, अगर सरफेस एरिया बढ़ता है तो एवापोरेशन बढ़ता है, कंडेंसेशन कम होता है, ठीक है। सरफेस एरिया का मतलब भी वॉल्यूम से ही समझ सकते हो तुम, ठीक है, सरफेस एरिया, ठीक है। उसके बाद अब तुम क्या कह रहे हो, व्हाट हैपन व्हेन इक्विलिब्रियम, अगर इक्विलिब्रियम रिस्टोर हो गया तो मतलब किसकी बात कर रही है, दो चीज की बात, तो इक्वल हो जाएंगे एक दूसरे के और तुम्हारा आंसर आ जाएगा ये, ठीक है, समझ गए वाला क्वेश्चन। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे। देखो अब तुम्हारा सेकंड बोल रहा है कि व्हाट इज केसी, केसी क्या होता है, ठीक। For the following equilibrium when the equilibrium concentration of each substance तुम्हें गिवन है, ठीक है। केसी क्या होता है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को ही केसी बोलते हैं, ठीक है। चलो, और इसको तुम लॉ ऑफ मास एक्शन भी बोल सकते हो और वो ऐसे भी कहलाता है। इतना समझ में आ गया ना। चलो केसी होता क्या है, केसी होता है तुम्हारा रेशियो ऑफ क्या, मोलर कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है, ratio of molar concentration of product किसके साथ, molar concentration of, molar concentration of reactant, समझ में आ गया, ठीक है। इसको चलो ऐसे नहीं समझते अपन, फॉर्मूला तो ये होता है लेकिन होता कैसे ये देख लो एक बार कि अगर A प्लस B मिलके बना रहे हैं C प्लस D, ठीक है, ठीक है, मान लो ये है तुम्हारा ए एक्स वाई, ये M और ये N है, ठीक है। तो ये क्या होगा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट तुम्हारा होगा क्या, इक्विलिब्रियम का साइन ही तो लगाना पड़ेगा जब तो तुम्हारी वो रिएक्शन होगी, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, K C is equal to जो तुम्हारे पावर में है, जो तुम्हारे सामने है, प्रेजेंट है, मतलब जैसे m हो गया ऐसे n हो गया, तो वो चले जाते हैं किस पे, पावर पे चले जाते हैं। तो क्या हो जाता है तुम्हारा, देखो C और D, C के आगे क्या है m, तो ये m, ये हो जाएगा n अपॉन ये हो जाएगा तुम्हारा ax, a की पावर x, b की पावर y, तो ये हो जाता तुम्हारा आंसर, ठीक है। तो ऐसे ही तुम्हारा ये इक्वेशन लगती रहेगी, ठीक है, इसलिए मैंने पहले बता दिया।
इतना आ गया समझ में, ठीक है। चलो अब हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन पे आते हैं हम वापस। क्वेश्चन बोल रहा है तुम्हें निकालना क्या है, तुम्हें केसी निकालना है, तो केसी का फॉर्मूला भी तुमने देख लिया कि ratio of molar concentration of product upon तुम्हारा क्या होता है मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, ठीक है। चलो तो केसी इज इक्वल टू फिर क्या हो जाएगा तुम्हारा प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा, यहाँ पे देखो है तुम्हारा वो SO3, लेकिन इसके सामने है तो ये कहाँ पे चला जाएगा 2 पावर में चला जाएगा इसके, तो ये क्या बन जाएगा तुम्हारा SO3 का स्क्वायर अपॉन, अब बात करो किसकी, रिएक्टेंट की, तो रिएक्टेंट क्या हो जाएगा तुम्हारा SO2, ठीक है, उसका भी ये ऊपर आ जाएगा, ठीक है ना, पावर आ जाएगा ना, फिर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा O2, ठीक है। ध्यान दो किसमें, सब गैस में, गैस फेस में, तो ठीक है। अब इसके बाद तुम्हें ये देखना है क्या वैल्यूज गिवन है या नहीं है, वैल्यूज गिवन है तुम्हारा, तो क्या हो जाएगा Kc is equal to, देखो SO3 की वैल्यू तुम्हें दी हुई है क्या, SO3 की वैल्यू तुम्हें दी हुई है 1.90 का स्क्वायर, ठीक है, मोलर मोल में है ये तो मोल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, अपॉन तुम्हारा SO2 और O2, ठीक, SO2 की वैल्यू कितनी दी है तुम्हें zero point zero point six zero mole, ठीक है, इसका भी स्क्वायर। और अब O2 की वैल्यू देख लो भाई, O2 की वैल्यू तुम्हें दी है zero point eight six, zero point eight two, ठीक है, एट टू मोल तुम्हें ये गिवन है। अब यहां पर जब तुम इसको कैलकुलेट करोगे तो आ जाएगा twelve point two two mole litre inverse, ठीक है, ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर। क्योंकि ये कंसंट्रेशन की बात हो रही है तो यूनिट भी क्या आएगी, यही तो आएगी तुम्हारी यूनिट, समझ गए इतना। चलो तो ये हो गया तुम्हारा पूरा का पूरा यूनिट, और इसके बाद हमने समझ गया ये वाला क्वेश्चन तुम्हारा सॉल्व, सिर्फ पता होना था तुम्हें फॉर्मूला, वो अपन ने देख लिया, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट कह रहा है कि at at a certain temperature and total pressure तुम्हें कितना दिया 10 की पावर 5 पास्कल। उसके बाद iodine vapour contain 40% by volume of iodine atom, ठीक है, मतलब जो तुम्हारा वेपर प्रेशर है किसका, आयोडीन जो गैस फॉर्म में प्रेजेंट है, वेपर फॉर्म में प्रेजेंट है, वो उसका उसके अंदर जो 40% है उसके अंदर क्या है तुम्हारे आई एटम प्रेजेंट है, मतलब आयोडीन के कुछ एटम प्रेजेंट हैं। तो सबसे पहले देखो लिखा है 40%, 40% मतलब कितना होगा, 100 में से 40, यही होगा ना, परसेंट 100 में से निकालते हो तो 40 हो जाएगा तुम्हारा ये। तो अगर मैं तुम्हें देखो सबसे पहले दिया है क्या क्या, टोटल प्रेशर, टोटल प्रेशर है ना, कितना दिया है तुम्हारे टोटल प्रेशर 10 की पावर 5 पास्कल, और उसमें से वो बोल रहा है कि वेपर कंटेन 40%, मतलब किसमें से 40 होगा, किसमें से 40 होगा, 100 में से, तो क्या करोगे तुम 40 बाय 100 तो ये कितना हो जाएगा? 0.4, ठीक। और ऑलरेडी प्रेशर कितना है तुम्हारा? 10 की पावर 5, तो ये कितना हो जाएगा? इंटू 10 की पावर 5 पास्कल। तो आयोडीन एटम का पार्शियल प्रेशर कितना हो जाएगा? 0.4 इंटू 10 की पावर 5 पास्कल। पास तुम्हारा इतना प्रेशर पहले से ही था, लिखा हुआ है एकदम, देखो टोटल प्रेशर। अब बात करते हैं, हमें निकालना क्या है? Calculate KP. केपी जो है और केसी जो है इनमें कंफ्यूज नहीं होना। अगर प्रेशर की बात आ रही है, कंसंट्रेशन की बात नहीं, अभी हम मोलर कंसंट्रेशन की बात कर रहे थे तो हमने प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट लिखा था, याद आ रहा है ना, ठीक है। अगर प्रेशर की बात आ रही है तो कुछ नहीं करना, वहां पर पी लगा दो, मतलब प्रेशर की बात करने लगो तो तुम्हारा केपी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। फॉर्मूला पूरा का पूरा सेम ही रहेगा, इतना समझ गए ना। चलो ठीक है, अब देखते हैं हम, हमें चाहिए है केपी। केपी क्या बोलता है, ठीक है, केपी मतलब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ही चाहिए है, लेकिन प्रेशर की बात चल रही है इन टर्म ऑफ प्रेशर, ठीक है। केपी क्या बोलता है भाई, प्रेशर के टर्म में बोलेगा कि pressure of product, ratio of pressure, pressure of product, product क्या है तुम्हारा टू आई, टू आई है तो जो टू है वो किसमें चला जाएगा तुम्हारा पावर में, तो ये हो जाएगा आई का स्क्वायर अपॉन क्या है तुम्हारा आई टू, ठीक है। तो हमारे पास वेपर प्रेशर किसका प्रेजेंट है अभी 0.4% किसका प्रेजेंट है, आयोडीन का, ठीक है, किसका, आयोडीन का प्रेजेंट है हमारे पास। लेकिन आई टू मॉलिक्यूल का कितना होगा जरा ये बताओगे तुम, ठीक है। तो देखो अगर 100 में से 40% तुम्हारा आयोडीन है, ठीक है, तो बाकी के बचे हुए परसेंटेज किसके होंगे, तुम्हारे आयोडीन मॉलिक्यूल के। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा 100 माइनस फोर्टी, मतलब कितने परसेंट, 60% होगा तुम्हारा किसका, आयोडीन मॉलिक्यूल का। आयोडीन मॉलिक्यूल मतलब वेपर प्रेशर की बात चल रही है, आयोडीन वेपर का, ठीक है। चलो आयोडीन वेपर का तुम्हारा ये होगा, ठीक है, 60%। अब 60% किसमें से होगा, 100% में से, तो लिख लो, ये क्या जाएगा 60 बाय 100 इंटू टोटल प्रेशर कितना है तुम्हारा 10 की पावर 5, तो ये कितना आएगा तुम्हारा 0.6 इंटू 10 की पावर 5 पास्कल। तो ये किसका हो गया तुम्हारा आई, आई टू मॉलिक्यूल्स का, जो कहां पे है तुम्हारे वेपर फेस में है, किसमें है जो वेपर फेस में है। इतना समझ में आ गया। अब हमारे पास दो चीज हैं, एक है आई, एक है आई टू। अब निकालना क्या है, केपी निकालना है, तो वैल्यूज को पुट करेंगे और आंसर देखेंगे क्या हो जाएगा। KP is equal to iodine का आंसर कितना है तुम्हारा 0.4 इंटू टेन की पावर 5 का स्क्वायर अपॉन आई टू का कितना है तुम्हारा 0.6, तो रख दो 0.6 इंटू टेन की पावर 5, ठीक है, पास्कल। इतना समझ में आ गया। अब जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, केपी इज इक्वल टू, जब इसको तुम सॉल्व करोगे सीधे सीधे आंसर आ जाएगा तुम्हारा कितना, 2.67 इंटू टेन की पावर 4 पास्कल।
आंसर। पास्कल क्यों आया, मोल लीटर इनवर्स क्यों नहीं आया, या लीटर मोल इनवर्स क्यों नहीं आया? क्योंकि के पी की बात चल रही थी, पी मतलब प्रेशर, प्रेशर मतलब पास्कल या फिर बार या फिर एटीएम, यही तो होता है। और यहाँ पर सारे के सारा प्रेशर किसमें है, पास्कल में, तो आंसर भी किसमें आएगा, पास्कल के टर्म में तो आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर। काफी ज्यादा इजी लगा होगा, सिर्फ फॉर्मूला पता होना था, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे। चलो देखो, अब तुम्हारा नेक्स्ट क्या कह रहा है कि write expression for the equilibrium constant KC for each of the following reaction. तो हर रिएक्शंस के लिए तुम्हें केसी की वैल्यूज लिखनी है, ठीक है। तो ये तो काफी इजी है। अब कैसे लिखोगे, सिर्फ फॉर्मूला तुम्हें पता होना चाहिए, लेकिन उसके पहले थोड़े से रूल्स देख लो, ठीक है। रूल्स क्या है कि अगर किसी का किसी में, ठीक है, किसमें, अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की बात कर रहे हैं, अगर किसी भी रिएक्शन में तुम्हारा सॉलिड प्रेजेंट है, ठीक है, कोई भी प्रोडक्ट, जैसे तुम इसमें देख सकते हो कौन सा सॉलिड है, ये सॉलिड है, ठीक है, और कौन सा सॉलिड तुम्हारा, ये सॉलिड है, ठीक। अगर तुम्हारा सॉलिड प्रेजेंट है तो बाय कन्वेंशन हम क्या करते हैं, उसको कर देते हैं हम इग्नोर, हम उसको कर देते हैं इग्नोर, और उसकी वैल्यू हम मानते हैं वन, मतलब यूनिटी, उसका जो मास है हम मान लेते हैं वन, समझ गए इतना, ठीक है। तो देखो अभी हम देखेंगे कैसे क्या नहीं, ठीक है। चलो मान लेते हैं, हम एक रिएक्शन ले लेते हैं, ए प्लस बी बना रहा बना रहा है क्या, सी प्लस डी, ठीक है, जिसमें जो डी है तुम्हारा वो क्या है, सॉलिड है, ये तो समझ में आ गया, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, लिखते हैं प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट लिखते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखोगे तुम, active mass of C, active mass of D, और फिर आप लिखोगे active mass of A, active mass of B. तो मैंने क्या बोला, अगर तुम्हारा सॉलिड प्रेजेंट है, ठीक है, अगर तुम्हारा सॉलिड प्रेजेंट है जो कि डी जो तुम्हारा सॉलिड है, तो इसको कर देते हैं इग्नोर, तो तुम्हारा फाइनल आंसर आएगा active mass of C upon active mass of A, active mass of B. तो ये आएगा तुम्हारा फाइनल आंसर, ठीक है। इग्नोर कर देते हैं उसको, ठीक है। और ये आने वाले जो क्वेश्चन है उसमें देखोगे कि तुम क्यों इग्नोर कर देते हैं, ठीक। ये हो गई पहली चीज। दूसरी चीज, अगर कोई लिक्विड प्रेजेंट है, अगर कोई लिक्विड प्रेजेंट है या फिर तुम्हारा H2O है, H2O molecule है या फिर कोई लिक्विड है, तो उसकी वैल्यू भी हम मान लेते हैं यूनिटी, ठीक है, मतलब वन। समझ में आ गया, ठीक है। तो बस इसी को ध्यान रखते हुए हम ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो चलो जल्दी से देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है तुम्हारा, पहला है टू N A O C L जो बना रहा है, क्या है तुम्हारा, गैस है, ये भी गैस है, ये भी गैस है। तो भाई केसी की वैल्यू क्या होगी, देखो प्रोडक्ट साइड देखो जरा, सबसे पहला लिख लेते हैं हम इधर, फर्स्ट क्या बोल रहा है, तो केसी की वैल्यू क्या होगी, हमने बोला प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट होता है, तो प्रोडक्ट है क्या तुम्हारा यहाँ पे, NO का स्क्वायर एक्टिव मास, और ये Cl। मैं एक चीज तुम्हें बता दे रहा हूं कि ये वाले कोफिशिएंट से हमें कोई मतलब नहीं है, वो बताता है उसकी मॉलिक्यूलरिटी की कितने मॉलिक्यूल प्रेजेंट है उसके अंदर, ठीक है, इतना समझ में आ गया। हमें सिर्फ यहां से मतलब है, स्टोइकियोमेट्री से ही मतलब है सिर्फ हमें, ठीक है। उससे क्या हो जाएगा, वो जो तुम्हारे पावर पे चला जाएगा, जितना भी इधर प्रेजेंट होगा वो पावर पे चला जाएगा, ये हमने बार बार देखा है, ठीक है। तो बस अब जल्दी जल्दी से करते जाओ। यहाँ पर इस, इसके साथ क्या होगा, ये हो जाएगा NOCl जो कि गैस में है, ये हो जाएगा स्क्वायर, ये होगा तुम्हारा क्या, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, किसका, फर्स्ट के लिए। इतना आगे समझ में, इजी था, चलो ठीक है। अब यहाँ पे देखो जरा सेकंड वाला देखो जल्दी से, सेकंड वाला क्या बोल रहा है, K C is equal to, ध्यान देना ठीक है। यहाँ पे देखो ये सॉलिड है, ठीक, और ये भी सॉलिड है, तो मैं लिखूंगा क्या, पहले मैं नॉर्मल लिख रहा हूं फिर नेग्लेक्ट करेंगे हम इसको, ठीक है। यहां पर आएगा पहले प्रोडक्ट, तो क्या लिखोगे तुम, सी यू ओ का स्क्वायर, ठीक है, बिल्कुल हमने पूरी इसको इज्जत दी, एकदम रिस्पेक्ट दिया, उसके बाद हम इसको करेंगे चीजें। अब यहाँ पे क्या है, एन ओ टू, इसका फोर पावर, ठीक है, यहां पर है ओ टू, तो ओ टू के देखो सामने कुछ नहीं है तो कुछ नहीं आएगा पावर में, अपॉन। अब रिएक्टेंट पे जाओ, रिएक्टेंट क्या है तुम्हारा टू, ठीक है, टू क्या है, अब जब ये आगे है तो पीछे जाएगा तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो चलो लिख दो यहाँ पे, ये कुछ नहीं है अब ना, ये हो जाएगा C U C U N O three, ठीक है, ये हो जाएगा स्क्वायर, ठीक हो जाएगा ये, इसको मत समझ लेना कुछ, ये कुछ नहीं है ना। अब देखो यहां पर तुम लोग क्या करते हो, कभी कभी नहीं लिखते हो कि कौन सी स्टेट में क्या है, ठीक है, यहाँ पे सॉलिड होगा, यहाँ पे लिक्विड होगा, तुम ये लोग नहीं लिखते हो, लेकिन यहाँ पर लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये क्या है तुम्हारा, ये सॉलिड फॉर्म में है और ये भी तुम्हारा सॉलिड फॉर्म में है, तो इनको करना है नेग्लेक्ट, तो तुम्हारा फाइनल आंसर हो जाएगा NO2 की पावर फोर और O2, ठीक है। देखो आंसर यहीं पे देख सकते हो तुम, ये हट गया, ये हट गया, बचेगा क्या, दो का तो आंसर आना है, दो का आंसर आ गया, इतना आ गया समझ में, ठीक है। चलो इसी के साथ अब हम चलते हैं आगे, ठीक है, आगे चलते हैं। आगे तुम्हारा थर्ड वाला क्या बोल रहा है, C S three C O, अब ये एक्वस में है। अब एक चीज, एक अच्छा क्वेश्चन पूछ रहा हूं मैं तुमसे, एक्वस और लिक्विड में फर्क क्या है, ठीक है, दोनों तो पानी ही है, तुम तो यही बोलोगे मेरे से दोनों में तो पानी यूज हो रहा है, तो एक्वस और लिक्विड का फर्क जल्दी से कमेंट में बता देना तुम, उम्मीद है पता तो हो गई ना, इतना अपन पढ़ के आए हैं, ठीक है। चलो देखो अब तुम्हारा ये क्या है, C S three C O O C two H five. एक चीज और अभी बता दे रहा हूं कि एक्वस नहीं हटेगा, लिक्विड हटेगा, समझ गए इतना, ठीक है। अब बाकी का आंसर तुम बताओगे मेरे को। देखो ये है, यहां पे देखो प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा, ये है तुम्हारा प्रोडक्ट, तो जरा लिखो प्रोडक्ट का नाम, ये हो जाएगा तुम्हारा, देखो सारे के सारे एक ही एक प्रेजेंट है, एक ही एक मोल प्रेजेंट है उसका, तो ये क्या हो जाएगा C S three C O O H active mass इसका, ठीक है, और ये हो जाएगा C two H five O H. Upon में रिएक्टेंट के बारे में लिखना है, रिएक्टेंट के बारे में क्या आएगा, C H three C H three C O O C two H five, जो कि एक्वस फॉर्म में प्रेजेंट है। मैंने वाटर नहीं लिखा क्योंकि मैंने अभी बताया था, देखो दो चीज देख लो इसमें, ये तो लिक्विड पहले लिखा ही है वाटर, और वाटर खुद वाटर है, जो मैंने अभी बताया था कि वाटर को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, ठीक है। चलो तो ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर किसका, थर्ड का। और भाई ये लिख लेना K C is equal to, वरना बोलो कि क्या समझा क्या रहे हैं, ठीक है ना। चलो अब जाओ फोर्थ पे, फोर्थ क्या बोल रहा है तुम्हारा, फोर्थ क्या बोल रहा है तुम्हारा, देखो ये F E three plus ion है एक्वस में और थ्री ओ एच माइनस दे रहा है, तो थ्री ओ एच माइनस दे रहा है, वाटर कहीं नहीं है, ठीक है, वाटर कहीं नहीं है। तो बस इसका जरा फॉर्मूला देखो क्या हो जाएगा, देखो एफ ई, यहाँ पे आप ध्यान से देखो के सी इज इक्वल टू ये बनेगा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा प्रोडक्ट एफ ई ओ एच, ठीक है, इसके सामने कुछ नहीं है, ये हो जाएगा थ्राइस, और ये है सॉलिड फॉर्म में प्रेजेंट, ठीक है, सॉलिड में प्रेजेंट है। अब बच्चा क्या तुम्हारा F E three plus three plus, इनके साथ मत कर देना, पावर को बाहर लिख दो वरना, ठीक है, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे क्या जाएगा फिर ओ एच माइनस का क्यूब, ठीक है, क्योंकि पावर ऊपर चली गई, इतना समझ में आ गया। और ये क्या है, ये, ये तुम्हारा एक्वस फॉर्म में प्रेजेंट है, तो यहाँ पे लिख लो एक्वस, ये भी है एक्वस, ठीक है, और बाकी तुम्हारा ये सॉलिड फॉर्म में। मैंने क्या बोला, सॉलिड को हमें क्या करना है, इग्नोर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा, इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ का answer K C is equal to, ये हो जाएगा वन अपॉन वन क्यों हो गया, एफ ई को नेग्लेक्ट कर दिया हमने, तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा एफ ई थ्री प्लस और ये हो जाएगा ओ एच माइनस थ्राइस, समझ गए, ये हो जाएगा आंसर। लास्ट बचा है तुम्हारा ये वाला, इसका आंसर जल्दी से बता दो मेरे को, फिर मैं तुम्हें अच्छे से बताता हूँ। लास्ट का आंसर होगा क्या तुम्हारा, ये होगा आई टू सॉलिड है और यहां पर कुछ नहीं लिखा है, ठीक है, आई टू सॉलिड है और कोई फेस नहीं लिखा है, तो चलो हम देखते हैं आई टू सॉलिड मतलब ये हो जाएगा आई फाइव, ठीक है, एफ फाइव इसका स्क्वायर प्रोडक्ट, ठीक है, के सी इज इक्वल टू, और ये क्या हो जाएगा तुम्हारा आई टू सॉलिड है, सॉलिड है तो अब मैं डायरेक्ट लिखता ही नहीं हूं इसको, ठीक है, तो मैंने नेग्लेक्ट कर दिया, ये क्या हो जाएगा तुम्हारा एफ टू फाइव, ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर। समझ गए, इजी था ना ये, समझ गए। सीधे सीधे तुम्हें लिखना है, सिर्फ तीन रूल को फॉलो करते, तीन भी नहीं है वो दो ही है, ठीक है, दो रूल को फॉलो करना है क्योंकि एच टू ओ लिक्विड तुम तो ऐसे समझ जाओगे, उसको हटा दोगे, और एक है तुम्हारा सॉलिड फॉर्म को तुम्हें हटाना है। आगे इसको क्वेश्चन आने वाला है तुम्हारा कि क्यों हटा देते हैं, ठीक है। चलो अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि find out the value of KC for each of the following equilibrium for from the value of KP. KP से केसी निकालना है तो सिंपल सी बात है, जो तुम पढ़ते आ रहे हो रिलेशन वही तुम्हें लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो क्या होता है रिलेशन, जरा देखते हैं कि KP, KP is equal to होता है तुम्हारा केसी, ठीक है, यहां पर होता है आर टी डेल एन। अब तुम पूछोगे ये टर्म है क्या क्या, ठीक है, आर तुम्हें पता है, टी तुम्हें पता है, ठीक है, तो चलो लिख लेते हैं। आर तुम्हारा क्या है, आर तुम्हारा क्या है, तुम्हारा ये है गैस कांस्टेंट, गैस कांस्टेंट, ठीक है। टी क्या है तुम्हारा, टी है तुम्हारा टेम्परेचर, टी है तुम्हारा टेम्परेचर, अब नई चीज आई है तुम्हारे लिए डेल एन। डेल एन क्या होता है तुम्हारा? नंबर ऑफ प्रोडक्ट जितने भी बने हैं वो माइनस नंबर ऑफ रिएक्टेंट, जितने रिएक्टेंट ने रिएक्ट करा है वो, एक या दो या तीन ऐसे, ठीक है। नंबर ऑफ रिएक्टेंट ऐसे मत गिनने लगा कि अगर एन ओ टू लिखा है तो एक एन दो ओ, ऐसे नहीं कहना है, ठीक है। चलो देखो अब तुम्हारा केपी, केपी किसके टर्म में बात हो रही है? इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, जब तुम पार्शियल प्रेशर की बात कर रहे होगे, पार्शियल प्रेशर मतलब तुम in the term of pressure बोल रहे होगे, ठीक है, in the term of equilibrium constant को जब तुम कैलकुलेट कर रहे होगे तो तुम्हारा आएगा केपी। अब केसी कब आएगा? केसी जब आएगा जब तुम in the term of molar concentration calculate कर रहे होगे, ठीक है। तो ये सब तुम्हारी टर्म हो गई, और टी भी लिख लेते हैं आप, इतना सब लिखा है तो टेम्परेचर, ये क्या है तुम्हारा टेम्परेचर, इतना समझ गए, ठीक है। तो ये फॉर्मूला तुम्हें लगने वाला है, ठीक है, पूरा का पूरा फॉर्मूला सामने रखा है, ठीक है। अब देख लेते हैं हम तुम्हारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तुम्हें ये रिएक्शन दी हुई है, केपी की वैल्यू तुम्हारे पास है, टेम्परेचर तुम्हारे पास है, तो तुमको सिर्फ तीन लाइन से ज्यादा नहीं लगना चाहिए सॉल्व करने में, ठीक है। तो देखो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, जरा देखते हैं हम कि केपी इज इक्वल टू क्या है तुम्हारा केसी, ठीक है, फिर है आर और फिर है टी, डेल एन, ये है तुम्हारा रिलेशन। अब देखो ये तो होगा एक लाइन, ठीक है, पूरा देखना। अब डेल एन कैसे निकालोगे, कितना बोला है, number of product minus number of reactant, तो कितने प्रोडक्ट बने हैं, दो, कितने बने हैं इधर रिएक्टेंट कितने हैं, एक, तो ये कितना हो जाएगा del N is equal to हो जाएगा तुम्हारा वन टू टू माइनस वन, मतलब आएगा वन। तो किसी की भी पावर वन का मतलब कोई मतलब ही नहीं, ठीक है। चलो एक चीज और, गैस कांस्टेंट की वैल्यू यहां पे क्या होगी, देखो तुम्हारा प्रेशर है, प्रेशर है तो तुम्हारा आंसर क्या आना चाहिए, zero point zero eight three one, ठीक है। तो फिर आगे की यूनिट लिख लेना कि bar, kelvin inverse, mole inverse, ये सब तुम लिख लेना, ठीक है। चलो तो ये हो जाएगा तुम्हारा क्या, ये हो जाएगी तुम्हारी गैस कांस्टेंट की वैल्यू। अब सब चीज तो है तुम्हारे पास, चलो जल्दी जल्दी पुट करते हैं। केपी है क्या तुम्हारे पास, केपी दिया है तो कितना हो जाएगा तुम्हारा वन पॉइंट एट इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है। यहां से मैं केसी की वैल्यू निकाल रहा हूं तो सीधे इसको नीचे लिख दूं, ठीक है। तो क्या लिखूंगा मैं, आर मतलब zero point zero eight three one into T कितना दिया है तुम्हें, टी दिया है फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड। देखो इसकी टोटल पावर थी वन, लिख ही देते हैं वन, तो मतलब तो वन ही है, नहीं लिखें या लिखें, ठीक है। चलो ये हो जाएगा तुम्हारा केसी, क्या निकाल रहे हैं हम, केसी। यहां से तुम कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा KC is equal to, calculate कर लो अब इतना, ठीक है, कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा तुम्हारा four point three five into ten की पावर माइनस फोर, ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर। जरा स्टेप काउंट करो कितना आया, इसको छोड़ दो, ये तो अभी लिखा था वन टू थ्री हो गया तीन स्टेप में आंसर को मिला के, समझ गए इतना। चलो अब देखते हैं कौन सा तुम्हारा सेकंड वाला, जल्दी से तुम करके दिखा दो ये वाला सेकंड वाला, जल्दी से देखते हैं।
देखो अब तुम्हारा कौन सा है, सेकंड बोल रहा है तुम्हारा भाई कैल्शियम कार्बोनेट तुम्हें दिया है, तुम्हें बन रहा है लाइम और तुम्हें बन रहा है क्या, CO2 बाहर निकल रही है, ठीक है। यहां पर मत देखने लगना ये सॉलिड है, वरना इग्नोर कर दो, रिएक्शन को इग्नोर कर दो, क्वेश्चन इग्नोर हो जाए, ठीक है, ऐसे नहीं देखना है। चलो अब हम देखते हैं, तुम्हें निकालना है केसी की वैल्यू, केपी की वैल्यू कितनी है 167, लिख दिया सीधे सीधे मैं लिखूंगा। अब सबसे पहले तुम्हें डेल एन चाहिए, डेल एन कितना हो जाएगा, ये 2 है ये 1 है, तो ये क्या कितना हो जाएगा 2 माइनस वन मतलब 1, आना तो 1 ही है, ठीक है, तो ये हो जाएगा तुम्हारा 1। अब देखो इसकी पावर 1 मतलब 1, तो सीधे सीधे वैल्यूज को पुट करो, क्या हो जाएगा तुम्हारा 0.0831 इंटू टेम्परेचर कितना दिया तुम्हारा 1073 केल्विन, काफी हाई है, ठीक है, तो ये इसकी टोटल पावर 1 है। अब यहां से जब तुम कैलकुलेट करोगे केसी की वैल्यू, तो केसी इज इक्वल टू कितना आएगा, जल्दी से बता दो कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा तुम्हारा 1.87, ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर। था ना इजी, ठीक है, ये पता होना चाहिए। और ये सब देखो सिर्फ रिलेशन पता होने से मतलब नहीं है, तुम्हें इन चीजों का मतलब पता होने चाहिए, ठीक है, जो कि अब तुम्हें पता है, है ना। चलो ये, ये बस लगना था हमारा, यही था हमारा बाहुबली, इससे हो जाएगा हमारा पूरा क्वेश्चन सॉल्व। और फिर अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो अब तुम्हारा क्या कह रहा है, for the following equilibrium KC की वैल्यू तुम्हें गिवन है एट कितना 1000 केल्विन पर, ठीक है, और ये रिएक्शन तुम्हें दी है। अब उसमें वो बोल रहा है कि both the forward and reverse reaction in the equilibrium are elementary bimolecular, ठीक, reaction, what is KC for the reverse reaction, ठीक है। तो सिर्फ ध्यान एक चीज पे देना है तुम्हें, सिर्फ एक चीज दोगे, अगर तुम्हें दिख रहा है फॉर पूछ रहा है वो क्या रिवर्स रिएक्शन, और तुम्हें केसी की वैल्यू अगर गिवन है तो सीधा साधा लिख के आओगे, एग्जाम में लिख के आओगे तो बिल्कुल हम ऑर्डर वाइज लिखेंगे कि कैसे लिखोगे। देखो सबसे पहले लिखोगे तुम गिवन, गिवन तुम्हें क्या क्या है, केसी इज इक्वल टू कितना है तुम्हारा 6.3 इंटू टेन की पावर 14, ठीक है, और फिर लिखना साइड में एट 1000 केल्विन, ये लिख दिया। अब बात कर रहा है क्या, फॉर रिवर्स रिएक्शन, ठीक है, तो केसी फॉर रिवर्स रिएक्शन क्या हो जाएगा तुम्हारा, वो हो जाता है इनवर्स ऑफ केसी, तो क्या लिखोगे 1 बाय केसी, ठीक है, ये तो तुम्हें पता है क्या हो जाएगा 1 बाय केसी हो जाएगा। अब जब तुम्हें केसी की वैल्यू गिवन है और ठीक है, फिर लिखना अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन केसी इतना है तुम्हारा, तो 1 अपॉन कितना हो जाएगा 6.3 इंटू टेन की पावर 14। सही लिखा है, सब सही लिखा है, तो समझ गया अभी तक, ठीक है। तो बस यहां पर जब तुम वैल्यू निकालोगे तो ये क्या हो जाएगा is equal to 1.59 into ten की पावर माइनस फिफ्टीन, ये हो जाएगा तुम्हारी केसी की वैल्यू। अब ये बताओ रिवर्स रिएक्शन में क्या इसकी यूनिट में कुछ फर्क आएगा या नहीं आएगा? जल्दी से आंसर बता दो भाई, ठीक है। चलो जल्दी से आंसर आ जाना चाहिए इसका, क्योंकि अपन ने अभी एक यूनिट देखी थी और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये तुम करोगे, ठीक है। तो चलो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। अब नेक्स्ट क्या कह रहा है तुम्हारा, explain why pure liquids and solids can be ignored while writing the equilibrium constant expression, ठीक है। तो ये हमने अभी देखा था कि हमने क्या कर दिया था, वन कर दिया था, तो क्यों कर दिया था, इसका रीजन तुम्हें यहां मिलने वाला है। क्या है तुम्हारा, देखो एक्सप्लेन करना है अब तुम्हें। अगर हम बात करते हैं किसकी, लिक्विड्स की, ठीक है, लिक्विड्स की या फिर सॉलिड की, तो इनका हम देखते हैं मोलर कंसंट्रेशन, ठीक है। चलो मोलर कंसंट्रेशन की बात करते हैं हम, किसमें, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में, केसी में याद आ रहा है ना, मोल कंसंट्रेशन का रेशियो देखते हैं हम प्रोडक्ट और किसका, तुम्हारे रिएक्टेंट का, ठीक है। तो, तो मोलर कंसंट्रेशन के टर्म में हम इसको कर देते हैं यूनिटी, अभी हमने देखा था, ठीक है। तो मोलर कंसंट्रेशन होता क्या है तुम्हारा, number of moles, number of moles upon volume, यही होता है, मोल्स अपॉन वॉल्यूम ही तो होता है ना, ठीक है। तो चलो अब जरा फर्स्ट चैप्टर पे लेके चलते हैं। मोल्स क्या होता है तुम्हारा, मोल्स होता है तुम्हारा given mass upon molecular mass, तो यहाँ पे mass upon molecular mass, molecular mass जिसको मैं ज्यादातर लिखा करता था वहां पे given mass and upon molecular mass, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। यहाँ पे इनटू हो जाएगा वॉल्यूम से, ये हो जाएगा इनटू अपॉन किससे हो जाएगा, वॉल्यूम से, ठीक है। किसी भी चीज की बात कर रहे हैं अपन, किसी पर्टिकुलर लिक्विड की या सॉलिड की, ठीक है ना, और जो कि प्योर फॉर्म में प्रेजेंट है, समझ गए। चलो तो अब ये बताओ, एक फॉर्मूला तुम्हें कुछ दिख रहा है क्या अपॉन और डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर में दिख रहा है क्या? एक मास है एक वॉल्यूम है, मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है, आंसर बता दो, जल्दी से बता दो। मास अपॉन वॉल्यूम डेंसिटी होती है, तो ये क्या हो जाएगा, is equal to density upon molecular mass, molecular mass. अब ये बताओ, अगर मैं किसी भी सॉलिड की बात करता हूं, किसी भी सॉलिड की, कोई भी सॉलिड, अब भले वो रिएक्शन कर रहा है नहीं कर रहा है, तो क्या उसकी डेंसिटी या उसका मॉलिक्यूलर मास चेंज हो जाएगा? नहीं होगा, ठीक है। तो ये क्या है, जो मोलर कंसंट्रेशन है ये होता है इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट होता है, ये क्या होता है, इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो लिख लेना, ये क्या होता है तुम्हारा, इंडिपेंडेंट होता है। और देखो हर किसी की सॉलिड और लिक्विड की डेंसिटी और तुम्हारा जो मास है ये क्या होगा, फिक्स होगा। अगर फिक्स होगा तो हम इसको क्या बोलते थे कि भाई कांस्टेंट है, ये क्या हो जाएगा, कांस्टेंट है, ठीक है। अगर ये कांस्टेंट हो जाता है इसीलिए हम क्या करते हैं, इसको इग्नोर कर देते हैं या फिर हम यूनिटी ले लेते हैं वन इज इक्वल टू हम वन लेके चलते हैं, ठीक है। तो इसका यही आंसर था, यही लिख के आओगे, क्योंकि मोलर कंसंट्रेशन होता है इंडिपेंडेंट, और अगर तुम्हें समझाना हो समझा ही देना, क्योंकि इतना बस मत लिख के जाना कि मोलर कंसंट्रेशन इंडिपेंडेंट है, ठीक है। क्या लिख के आओगे, ये एक्सप्रेशन कर देना, छोटा सा तो है ही तीन चार लाइन का, ये एक्सप्रेशन कर देना, बता देना कि डेंसिटी और मॉलिक्यूलर मास किसी भी सब्सटेंस की, किसी भी सॉलिड या लिक्विड की क्या होती है, एकदम फिक्स होती है, जिसके कारण हम उसको कांस्टेंट बोल देते हैं, और इसकी कारण तुम्हारा वो हो जाता है इंडिपेंडेंट, समझ गए इतना? ठीक है, तो चलो ये वाला क्वेश्चन भी हो गया फिनिश और हमने इसको कर दिया फिर से सॉलिड और लिक्विड को इग्नोर। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब तुम्हें नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, रिएक्शन बिटवीन N2 और O2 takes place as follow. ठीक है भाई, ऐसे रिएक्शन हो रही है, ठीक है, ऐसे रिएक्शन हो रही है। If a mixture of zero point, अब इसको जरा जल्दी जल्दी लिख लेते हैं कि क्या कह रहा है। अगर मिक्सचर किसका, N2 का और O2 का, ठीक है, रखा जाता है किसमें, 10 लीटर रिएक्शन वेसल के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है कि N2 मतलब 0.482, ठीक है, N2 का प्लस किसका, O2 का, ठीक है, तो कितना है, कितना है O2 का, 0.933, है ना, किसके अंदर रख दिया गया, इन अ वेसल, 10 लीटर का जो वेसल है उसके अंदर, and allowed to form N2, N2O at a temperature for which तुम्हारा केसी इतना गिवन है। Determine the composition of equilibrium mixture, और तुमने क्या किया है, वहां से किसको अलाउ कर दिया है, N2 को आने के लिए, तो मतलब कितना N2O का जो तुम्हारा क्या है, जो तुम्हारा मिक्सचर है, तो अब मिक्सचर का तुम्हें क्या बताना है, तुम्हें बताना है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कितना आएगा, ठीक है। केसी तुम्हें गिवन है, केसी मतलब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट तुम्हें गिवन है, ठीक है। तो देखो अब हम निकालेंगे कैसे, निकालने के लिए हमें चाहिए क्या क्या है, सबसे पहले तो तुम्हें ये पता होना चाहिए। देखो भाई कंसंट्रेशन निकालना है, केसी की वैल्यू पता है तो KC is equal to product upon reactant होता है, तो हम वहां से निकाल लेंगे मिक्सचर का, ठीक है, इतना समझ में आ गया है। तो चलो हमारे पास है 10 लीटर का वेसल, यहाँ पे 10 लीटर का वेसल है। अब मान लेते हैं जब रिएक्शन हुई ही नहीं होती है, ठीक है, तो सिर्फ तुम्हारे क्या प्रेजेंट होंगे, सिर्फ तुम्हारे रिएक्टेंट ही प्रेजेंट होंगे। तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा 0.482 डिवाइडेड बाय 10, ठीक है, 0.933 डिवाइडेड बाय 10, ये सिर्फ मास लिख रहा है अपन किसका, N2O2 का। और फिर अगर रिएक्शन हुई ही नहीं है तो ये भी पास नहीं हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, जीरो, ये हो जाएगा जीरो, ठीक है। यहां से वैल्यू निकालोगे तो कितना आएगा, 0.0482, ठीक है, यहां पे कितना आएगा, 0.0933, और ये तो जीरो है ही। अब हम बात करते हैं एट इक्विलिब्रियम, ठीक है, चलो अब हम देखते हैं एट इक्विलिब्रियम, एट इक्विलिब्रियम। अब इक्विलिब्रियम की कंडीशन पे हमें पता है यहाँ पे क्या बना रहा है, ये दो मोल बना रहा है, ठीक है, ये भी दो मोल बना रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा टू एक्स। इक्विलिब्रियम की कंडीशन पे क्या बना रहा है, दो मोल बना रहा है, और ऑक्सीजन बना रहा है तुम्हारा एक मोल, और ये भी बना रहा है तुम्हारा दो मोल, ठीक है। अब बताओ कुछ मोल बना रहा है तो अपने ही तो कुछ सब्सटेंस से बना रहा होगा, अपने ही मास से तो मिलके बना रहा होगा ना, ठीक है, मतलब इतना जो इसके पास कंसंट्रेशन है इससे ही मिलके तो वो कुछ मोल बना रहा होगा, ठीक है। तो मतलब वो जो मोल बना रहा है तो ये कितना हो जाएगा, इसका मास कम हो जाएगा कितना, 0.0482 माइनस टू एक्स, समझ गए इतना? मतलब कि अगर रिएक्टेंट ही रिड्यूस नहीं होंगे तो क्या प्रोडक्ट बनेगा? अगर आंसर यस है तो भाई एक बार फिर से पढ़ के आ जाओ, ठीक है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। अगर रिएक्टेंट ही रिड्यूस नहीं होंगे तो फिर प्रोडक्ट बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन कितना हो जाएगा तुम्हारा फिर 0.0933 माइनस एक्स, ठीक है, और फिर तुम्हारा मोल तो बन ही रहा है टू एक्स उसका, इतना आ गया समझ में, ठीक है। तो देखो ये हो गया तुम्हारा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे तुम्हारा, मतलब इक्विलिब्रियम कंडीशन पे ये आ गया तुम्हारा रेट, इतना आ गया ना, ठीक है, बस इतना ही समझना था। अब देखो जब भी तुम वैल्यू निकालोगे, ठीक है, वैल्यूज को मैं इधर लिख देता हूं जरा, 0.0482 माइनस तुम्हारा क्या है टू एक्स, ये किसकी वैल्यू है एन टू की, ओ टू की वैल्यू कितनी है तुम्हारी 0.0.933 माइनस एक्स। अब ये देखो ये जो वैल्यू आ रही है ये काफी ज्यादा छोटी है, ठीक है, काफी ज्यादा छोटी है किससे, केसी से, समझ रहे हो, काफी ज्यादा छोटी है। तो फिर हम इस वैल्यू को कर देते हैं नेग्लेक्ट, हम क्या लेते हैं फिर इसकी वैल्यू सीधी लेते हैं हम 0.0482। अब तुम खुद सोचो अगर इसको मैं माइनस करने बैठ जाऊं इससे, समझ रहे हो, इसको अगर मैं माइनस करने बैठ जाऊं तो और कितनी छोटी वैल्यू आएगी, वैसे ही वो 0.0 में है, ठीक है। तो इतनी छोटी वैल्यू है कि हम इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं और हम सीधी वैल्यू लेते हैं कितनी 0.933, और x और माइनस टू एक्स को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं बाहर। अब यहां से हम निकालेंगे क्या हमारा केसी, ठीक है। तो केसी क्या आएगा देखो, केसी आएगा तुम्हारा केसी इज इक्वल टू होगा क्या तुम्हारा एक्टिव मास ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है, और एक्टिव मास ऑफ रिएक्टेंट, यही पढ़ा है हमने, ठीक है। प्रोडक्ट और रिएक्टेंट अब है क्या क्या देखो, प्रोडक्ट है तुम्हारा कौन सा, जो N2O बन रहा है, जरा बताओ उसका कंसंट्रेशन कितना है two x, two x, equilibrium condition पे बात हो रही है, ठीक है, टू एक्स। अब यहाँ पे देखो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कितना प्रेजेंट है, नाइट्रोजन का है 0.0482, ठीक है, 0.0482, और जो तुम्हारा नाइट्रोजन है वो क्या है स्क्वायर में, ठीक है, तो ये हो जाएगा स्क्वायर, इतना आगे समझ में, ठीक है, टू एन टू है ना, ठीक है। उसके बाद अब तुम्हारा ऑक्सीजन का कितना है zero point zero point zero nine three three, समझ गए थे ना। बस इसको कैलकुलेट करोगे तो K C is equal to जाएगा six point five eight into ten की पावर माइनस ट्वेंटी वन, ये आ जाएगा तुम्हारा आंसर, ये हो जाएगा मोल। इतना समझ गए? तो बस ऐसे ही तो तुम्हें वैल्यू निकालनी थी। और अब देखो यहां पर ये आया कैसे, ठीक है, ये टू एक्स की वैल्यू आई है ना, केसी की वैल्यू नहीं आई है, ये ये आई है टू एक्स की वैल्यू, क्योंकि हमें एक्स की वैल्यू तो पता ही नहीं है, ठीक है। तो जब x की वैल्यू को तुम रखोगे यहाँ पे, इसकी वैल्यू को रखोगे, कितना है तुम्हारा, ये है तुम्हारा टू इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी सेवन। अब पूरा सॉल्व करोगे तो ये आएगा तुम्हारा टू एक्स, ठीक है, मतलब कंसंट्रेशन इक्विलिब्रियम कंडीशन पर कंसंट्रेशन ऑफ तुम्हारा N2 कितना था, 6.58 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी वन मोल। आ गया समझ में, ठीक है। बस देखो यहाँ पर वैल्यूज को पुट करनी है तुम्हें, ये वाली, तुम्हें पूरा आंसर मिल जाएगा, टू एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो देखो सारे के सारे कंसंट्रेशन अब हमें पता है कि भाई इक्विलिब्रियम कंडीशन पर N2 का कंसंट्रेशन कितना था, इतना 6.58, और फिर तुम्हारा ऑक्सीजन का कितना था 0.0933, और तुम्हारा फिर नाइट्रोजन का था 0.048। समझ गए, सारे कंसंट्रेशन हमने निकाल लिए और समझ में भी आ गए होंगे, उम्मीद यही करता हूँ, ठीक है। चलो अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो नेक्स्ट क्या कह रहा है तुम्हारा कि नाइट्रिक ऑक्साइड रिएक्ट्स विथ किसके साथ कर रहा है वो, Br2 के साथ, ठीक है। तो क्या बना रहा था, एंड गिव्स नाइट्रोसिल ब्रोमाइड, ठीक है। चलो ये पूरी रिएक्शन तुम्हें दिख रही है, इसमें घबराने की बात नहीं है, as per reaction given below तुम्हें रिएक्शन दिख रही है, ठीक है। उसके बाद when 0.087 mole of NO, चलो अब इधर देखो ध्यान से कि क्या बोल रहा है, जब 0.087 किसके मोल, NO के मोल रिएक्ट कर रहे हैं किसके साथ तुम्हारे, ऑक्सीजन किसके साथ, ब्रोमीन के साथ, सॉरी ऑक्सीजन नहीं है, ब्रोमीन के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, कितना है ब्रोमीन का अमाउंट, 0.0437, ठीक है। Are mixed in a close container at constant temperature, constant temperature है, बिल्कुल कुछ चेंज नहीं हो रहा है। उसके बाद तुम्हारा क्या बन रहा है, 0.0518 मोल ऑफ NaO बीमार इज, NaO बीमार नहीं, NaOBr is obtained at equilibrium. Equilibrium की कंडीशन में तुम्हारा कितना मास मिल रहा है, तुम्हें मिल रहा है 0 पॉइंट इतना मोल तुम्हें मिल रहा है, ठीक है। तो चलो अगर मैं मान लेता हूं यहां पर, फिर तुम्हें निकालना है calculate equilibrium amount of NaO और Br2। अब यहां पर जब वो रिएक्ट कर रहे हैं तो क्या बना रहा है तुम्हारा, ये बन रहा है 2NOBr नाइट्रोसिल ब्रोमाइड, ठीक है, ये बन रहा है तुम्हारा, और कितना दे रहा है एट इक्विलिब्रियम 0.0518, ठीक है। ये तो सीधे सीधे हमने गिवन वैल्यू लिख ली। अब देखो वो बोलना क्या चाह रहा है कि भाई तुम Br निकालो और NO निकालो, ठीक है, ब्रोमीन और तुम्हें किसकी निकालनी, तुम्हें नाइट्रोजन नाइट्रिक ऑक्साइड की तुम्हें निकालना है वैल्यू। अब तुम कैसे निकालोगे, ठीक है, तो चलो निकालते हैं जल्दी से कि अगर हम बात करें एट इक्विलिब्रियम, एट इक्विलिब्रियम तो क्या होगा, हम मान लेते हैं ये कितना मोल बना रहा है 2x, ठीक है, इक्विलिब्रियम की बात हो रही है तो जितना जैसा है वैसा ही बनेगा, ठीक है। ये क्या है तुम्हारा 2NO है, तो ये भी क्या बनाएगा 2x और ये बनाएगा x, इतना ही बनाएगा ये, ठीक है। और इक्विलिब्रियम में तो ये तो अमाउंट रिएक्ट कर रहा था, ये अमाउंट तो रिएक्ट कर रहा था, इक्विलिब्रियम में क्या हो जाएगा, कुछ तो माइनस हो जाएगा, तो ये क्या जाएगा तुम्हारा 0.087 माइनस टू एक्स, ये किसका हो जाएगा NO का, ठीक है। और यहां पर हम ब्रोमीन की बात करें तो ब्रोमीन कितना हो जाएगा तुम्हारा, B R two is equal to किसके हो जाएगा तुम्हारा, उसका हो जाएगा 0.0437 माइनस एक्स। तो यहां पे जो तुम्हारी टर्म आएगी वो इक्विलिब्रियम के कंडीशन में आएगी, ठीक है। और अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलते हैं भाई। अकॉर्डिंग टू हमारा क्वेश्चन बोल रहा है कि इक्विलिब्रियम के कंडीशन पर, इक्विलिब्रियम के कंडीशन पर हमें NOBr का अमाउंट कितना है 0.058। तो मतलब मैं इसको लिख सकता हूं ये इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, तो ये क्या हो जाएगा 2x is equal to हो जाएगा तुम्हारा 0.0518, ठीक है। तो आप इनडायरेक्टली उनने क्या दे दिया तुम्हें, इक्विलिब्रियम की कंडीशंस पर तुम्हें क्या मिल गया है, तुम्हें मिल गया है एक कंसंट्रेशन, ठीक है। किसका कंसंट्रेशन तुम्हें मिल गया है, नाइट्रोसिल ब्रोमाइड का। तो इसमें हम क्या निकालना है, हमें चाहिए क्या, सिर्फ x की वैल्यू तो चाहिए, ठीक है। तो यहां पर अगर हम x की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आएगा 0.0259, ठीक है। तो बस x की वैल्यू आ जाएगी, यहां से तुम अपना निकाल सकते हो कंसंट्रेशन। तो क्या हो जाएगा देखो NO is equal to कितना कंसंट्रेशन आएगा 0.087, 0.087 माइनस 2x की वैल्यू सीधी पुट कर दो 0.0518, ठीक है। अब वहीं पर ब्रोमीन का क्या आएगा तुम्हारा Br2 is equal to कितना आएगा तुम्हारा 0.0437 माइनस x की वैल्यू कितनी है तुम्हारी 0.0259, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट तो कर ही सकते हो, तो क्या आएगा तुम्हारा, इसको जब तुम कैलकुलेट करोगे तो ये तुम्हारी वैल्यूज क्या आनी है जरा बताओ, ठीक है। तो वैल्यूज आएगी तुम्हारी 0.352, ठीक है, और यहां पर आएगा तुम्हारा 0.0178, तो ये आएगी तुम्हारी वैल्यूज, ठीक है। तो भाई हमसे जो पूछा गया था कि कंसंट्रेशन कितना होगा इन दोनों का, तुमसे ये पूछा गया था, तो भाई इतना होगा तुम्हारा, कितना होगा तुम्हारा 0.352 और 0.178। इतना समझ में आ गया है, ठीक है। तो बस तुम्हें बस दिमाग लगाना है, सिर्फ छोटा सा दिमाग, कि उसने बोला है कि जो मोल है of NaBr obtain at equilibrium, तो इक्विलिब्रियम पे जो मोल है वही वैल्यू तुम्हें पुट कर देनी थी इक्विलिब्रियम के टाइम पे, ठीक है। और बस ये याद रखना कि किसका कितना मास बनने वाला है, 2x और x, ठीक है, समझ गए थे ना। जितना यहाँ पर मोल होगा उतना वहां पे 2x बनेगा, यहाँ पे 3 होगा तो यहाँ 3 हो जाएगा, यहाँ 2 होगा तो यहाँ 2 हो जाएगा। इतना समझ में आ गया ना, ठीक है। चलो ठीक है, तो इसके बाद हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। अब अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एट 450 केल्विन केपी की वैल्यू तुम्हें गिवन है, ठीक है, फॉर द गिवन इक्वेशन तुम्हें दी है, गिवन रिएक्शन तुम्हें दी हुई है, एट इक्विलिब्रियम पर वो रिएक्शन प्रेजेंट है, ठीक है। कितनी है तुम्हारा 2SO2 रिएक्ट कर रहा है ऑक्सीजन के साथ, तुम्हारा बना SO3, ठीक है। चलो what is Kc at this temperature, एक चीज ध्यान में दे रहे हो, केपी गिवन है, केसी पूछा है, क्या लगेगा, रिलेशन लगेगा। तो क्या हो जाएगा, केपी इज इक्वल टू क्या होगा, KC R T del N. याद आ रहा है, अभी बहुत अच्छे से पढ़ा था ये वाला रिलेशन, याद आ रहा है ना। चलो तो ये हो जाएगा तुम्हारा रिलेशन। अब केपी की वैल्यू तुम्हारे पास है तो क्या है, टू इंटू टेन की पावर टेन, ठीक है। केसी हमें निकालना है तो केसी हमने सीधा सीधा रख दिया, ठीक है। अब आर कितना होता है, zero point zero eight three one into temperature बोल रहा है वो एट फोर फिफ्टी, तो फोर फिफ्टी केल्विन भी हमने रख दिया, ठीक है। अब बात बचती है सिर्फ किसकी, डेल एन की। डेल एन क्या होता है, product minus reactant number of, ठीक है, number of product minus number of reactant. तो ठीक है, तो del N is equal to, देखो प्रोडक्ट कितने बन रहे हैं तुम्हारे, एक, तो ये जाएगा वन, माइनस रिएक्टेंट कितने हैं तुम्हारे दो, तो ये कितना आएगा माइनस वन। तो डेल एन की वैल्यू आ रही है माइनस वन। अब कैसे निकालोगे, माइनस वन आ गया, माइनस का वन का मतलब कुछ नहीं होता है, रेसिप्रोकल ही तो है, वन अपॉन में लेके आना है। तो ये कितना जाएगा तुम्हारा, देखो टू इंटू ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है, टू इंटू टेन की power ten is equal to K C, ये फिर माइनस वन मतलब one upon zero point zero eight three one into four fifty kelvin. बस अब तो केसी की वैल्यू बहुत इजीली निकाल सकते हो, डिवाइड भी नहीं करना, इंटू ही करना है, ठीक है। तो केसी की वैल्यू क्या आएगी, देखो यहां पर K C is equal to seven point four seven into ten की पावर इलेवन, ये आएगा तुम्हारा केसी। यूनिट बता दो जरा जल्दी से, यूनिट क्या आएगी इसकी, मोल इनवर्स लीटर। क्यों आई, क्योंकि देखो नीचे प्रेजेंट है तो ये इसकी क्या होती है, मोल लीटर इनवर्स, ऊपर जाएगी तो क्या हो जाएगा, मोल इनवर्स लीटर इनवर्स, समझ गए इतना, ठीक है। तो ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर, समझ गए, ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर। तो बस तुम्हें करना ही क्या था, सिर्फ रिलेशन पता होना था, ये जाएगा तुम्हारा फिर आंसर, समझ गए। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब नेक्स्ट कह रहा है a sample of H I is placed in a flask at a pressure. देखो भाई एक फ्लास्क प्रेजेंट है, ठीक है, फ्लास्क ऐसा कुछ प्रेजेंट होगा, ये वेसल बन गया टाइप का, ठीक है, फ्लास्क कुछ ऐसा प्रेजेंट है, ये हमने ऊपर से लिड भी लगा दिया, ठीक। एट अ प्रेशर 0.2, यहाँ पे 0.2 एटीएम का प्रेशर पर प्रेजेंट है, ठीक है। उसके अंदर क्या प्रेजेंट है तुम्हारा, सैंपल है, किस चीज का सैंपल है तुम्हारा, एच आई का सैंपल है, ठीक है ना। चलो इसको हमने रख दिया फ्लास्क के अंदर, ठीक है, उसका प्रेशर है 0.2 ATM. At equilibrium the partial pressure of H I gas is 0.04। अब देखो पार्शियल प्रेशर बोल रहा है, मतलब कुछ प्रेशर रिड्यूस हो गया होगा, ठीक है, पार्शियल मतलब उसका थोड़ा कम। चलो देखो यहां पर बोल रहा है अगर टेम्परेचर हम देखें कि प्रेशर में क्या चेंज आया, ठीक, चलो वो देखते हैं। What is KP for the given equilibrium, इसके लिए केपी क्या होगा हमें ये बताना, ठीक है। तो देखो भाई टेम्परेचर में क्या चेंज आया, सबसे पहले तो चेंज, टेम्परेचर बोल रहा हूं, टेम्परेचर नहीं, प्रेशर में क्या आएगा, चेंज इन प्रेशर, चेंज इन प्रेशर सबसे पहले वो रखा था 0.2 एटीएम पे माइनस, ठीक है, इनिशियली 0.2 पे था और अब उसका प्रेशर कितना है 0.0.04 एटीएम, ठीक है। तो टेम्परेचर में चेंज कितना आया होगा 0.16 एटीएम, यही आएगा टेम्परेचर में चेंज, ठीक है। तो देखो अब ध्यान से देखना इस रिएक्शन को, क्या हो रहा है 2HI, ठीक है, क्या बना रहा है तुम्हारा, ये बना रहा है H2 और ये बना रहा है I2, इतना समझ गए, ठीक है। ये बना रहा है H2 और ये बना रहा है I2, इतना आ गया समझ में, ठीक है। अब देखो एट इक्विलिब्रियम, एट इक्विलिब्रियम यहां पर हो क्या रहा है, इक्विलिब्रियम पे प्रेशर कितना है, ये देखो प्रेशर इसने दिया हुआ है तुम्हारा क्या, इक्विलिब्रियम पे तुम्हारा देखो at equilibrium the partial pressure कितना है 0.4, तो HI का पार्शियल प्रेशर कितना हो जाएगा 0.04 एटीएम, इतना आगे समझ में, ठीक है ना। अब इक्विलिब्रियम पर है, इतना तो समझ गए हो तुम, ठीक है। तो बताओ इनके टेम्परे इनके प्रेशर में क्या चेंज आया होगा, इस चेंज में से कुछ चेंज आया होगा इसमें, ये तो सिर्फ HI का था, ठीक है। तो इनमें क्या, इनमें भी तो चेंज आया होगा, तो कितना हो जाएगा वो 0.16 अपॉन टू, ठीक है। और इक्विलिब्रियम पे तो ये भी क्या हो जाएगा 0.16 अपॉन टू, क्योंकि अगर देखो यहां पर 2 लिखा होता तो हम 2 का इंटू करते, ये तो आगे समझ में, ठीक है। अब सिर्फ चीजें ये आ रही होंगी तुम्हें याद कि ये 0.04 क्यों है और ये 0.16 क्यों है, ठीक है। तो इसका आंसर सीधा साधा ये है कि देखो भाई ये इसका टेम्परेचर रिड्यूस होके इक्विलिब्रियम कंडीशन पर आके इसका 0.04% है, मतलब एटीएम प्रेजेंट है, इतना आगे समझ में, ठीक है। उसके बाद हम बात कर रहे हैं अब H2 और I2 की, H2 और I2 की, तो जो रिड्यूस हुआ, जो बचा कुचा प्रेशर है उसका, उसका लिखा हमने 0.16, हमने जो अभी निकाला, अपॉन 2 क्यों किया, क्योंकि ये देखो इनकी मॉलिक्यूलरिटी कितनी है, हमें तो 1 से निकालना है ना, ठीक है। यहां पर देखो ये 2 है तो हमने सीधे सीधे 2 से डिवाइड कर दिया, इतना आ गया समझ में। तो इसका आंसर क्या जाएगा 0.08, 0.08, इतना समझ गए। तो क्या मैं यहां से अब केपी की वैल्यू निकाल सकता हूं, केपी की वैल्यू निकाल सकता हूं, देखो क्या जाएगा केपी इज इक्वल टू, ठीक है, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, तो प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा, ये देखो H2 I2 I2, ठीक है, अपॉन तुम्हारा अब रिएक्टेंट क्या है तुम्हारा, ये देखो 2HI, तो I H I का square, active mass of H I का स्क्वायर, इतना समझ गए, ठीक है। ये देखो इन दोनों की वैल्यू सेम है तो मैं सीधे स्क्वायर कर देता हूं, ये क्या बन जाएगा तुम्हारा KP, KP is equal to 0.08 का स्क्वायर अपॉन यहां पे क्या जाएगा तुम्हारा 0.04 का स्क्वायर, तो ये क्या दिख रहा है तुम्हें, सिक्सटी फोर अपॉन सिक्सटीन मतलब फोर, तो ये क्या केपी कितना आएगा, केपी इज इक्वल टू हो जाएगा फोर, फोर पॉइंट जीरो। और अब बताओ ये किस टर्म में आएगा, पास्कल में आएगा कि बार में आएगा? कुछ में नहीं आएगा, ये आएगा तुम्हारा किसमें, एटीएम में। सारी की सारी टर्म किसमें, एटीएम में। तो ये कितना आएगा, फोर एटीएम। इतना समझ गए। तो हमसे क्या पूछा था, तो व्हाट इज केपी, तो कितना है तुम्हारा फोर एटीएम, ठीक है। गिवन इक्विलिब्रियम के लिए जो तुम्हारा प्रेशर होगा वो कितना होगा, फोर एटीएम। समझ गए इतना, ठीक है। तो बस ये इसी के साथ ये वाला क्वेश्चन हमारा फिनिश होता है, ठीक है। तो इसी के साथ ये वाला वीडियो होता है हमारा फिनिश, ठीक है। समझ में आए होंगे सारे के सारे तुम्हारे एकदम फॉर्मूले लगे हैं या फिर रिलेशन लगा है, ठीक है। और एक ही जगह पे हमारा कॉन्सेप्ट लगा था वो सरफेस एरिया वाले क्वेश्चन में, ठीक है। तो इतने के अलावा तो तुम्हें पूरा समझ में आया होगा। और भी नए वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चंस देखने वाले हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसके, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आने वाले वीडियो में, और हम मिलेंगे वहां LearnoHub फ्री ऐप पर, बेस्ट जहां।